दोस्तों शादी सभी के जीवन में एक ही बार होती है और अगर आपने शादीयां अटेंड करी हैं तो आपको तो पता ही होगा कि लोग शादी की आड में ऐसे ऐसे कांड कर देते हैं जिसे देखकर शादी में आए महमानों के सांसा दूला और दूलन भी पेट पकड़ कर हसने लगते हैं तो दोस्तों आज हम आपके लिए शादी के कुछ ऐसे ही मज़ेदार वीडियोज लाए हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और मुझे पूरा यकीन है कि आपको बहुत मत आएगा तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेश्ट करें शुरू करते हैं सादी से भरे इस वीडियो को दोस्तों शादी में तो ऐसे ऐसे कांड होते ही रहते हैं जैसे कभी दुलहन दुलहे के उपर वर्माला फेक देती है तो कभी दुलह जोश जोश में दुलहन के ही पैर चुलेता है वैसे दोस्तों ये तो कुछ भी नहीं है असली कांड तो इस शादी में हुआ दरासल दोस्तों हुआ कुछ यूंकी दुलहन ने वर्माला पहना दी थी और अब दुलहन ने दुलहन ने दुलहन के साथ मस्ती करने की सोची लेकिन उसे क्या पता था कि उसकी मस्ती उसी पर भारी पढ़ जाएगी दोस्तों हर किसी को अपनी शादी की अलग ही खुशी होती है और भाई खुशी हो भी क्यों न आखिर उसकी जिन्दगी में साथ देने के लिए एक नया जीवन साथ ही जो आने वाला होता है लेकिन दोस्तों जड़ा आप इन दूले राजा को देखिए भाई इनकी खुशी तो कुछ अलग ही लेवल पर है और यह अपनी शादी में खुद ही डांस कर रहे हैं यह सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ तो दोस्तों आप मेंसे जिन भी लोगों की शादी हो गई है मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने भी अपनी शादी में डांस किया था कमेंट करकर जरूर बताएं दोस्तों बहुत सारे लोगों को पीने की आदत लग जाती है और वह पिये बगएर एक दिन भी नहीं रह पाते तो दोस्तों यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ है दूले राजा पीने के कुछ ज़्यादा ही शोकिन लग रहे हैं और भाई साहब अपनी शादी में ही पीकर आ गए और ये तो आप सब अच्छे से जानते होंगे कि पीने के बाद आदमी पागल हो जाता है यानि कि भाईवे ब इस सज्जन को क्या तकलीब है भाई दोस्तों एक सवाल का जवाब दीजिए अगर आपके सामने रसगुला है और रसमलाई भी है तो आप क्या खाना पसंद करेंगे रसगुला या रसमलाई या फिर दोनों कमेंट करके बताईए तो दोस्तों अभी जो मैंने आपसे सवाल किया है कुछ ऐसी हालत यहां पर भी है दोस्तों दूरे राजा के हाथ में रसगुला है लेकिन फिर भी रसमलाई की तरफ नजर लगाए हुए हैं दोस्तों विदाई के टाइम पर लगभग सभी दुलहन की आखे भराती है क्योंकि उस दिन उसे पराई घर जाना होता है औ उसने अपने परिवार के साथ बिताय होते हैं और अब सब को छोड़ कर जाना कोई आसान काम नहीं है और दोस्तों ऐसा ही कुछ इस शादी में भी हुआ यहां पर भी दुलहन रो रही होती है लेकिन वह इतना रोती है कि उसे उठा कर ले जाना पड़ता है और जाते जाते ऐसी ऐसी बाते कहती है कि अब पता नहीं इन्हें सुनकर आपको हसी आएगी या अफसोस होगा इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खतम करते हैं अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो याद मुझे नहीं पता मुझे दो मिलियन लाइक्स चाहिए कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए इतना जिला मैं कभी नहीं होंगा अपनी पूरी जिंदगी में चितना इसमें जिला हूँ मुझे चाहिए ही चाहिए तो लाइक मारो और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पर भूट भेक के मारो या फिर मॉंबत्ती मुझे न अपाााा!